नमस्कार दोस्तों, FNN NEWS में आपका स्वागत है। दोस्तों, दुनिया के सर्वकालिक महान सलामी बल्लेबाजों में शुमार सुनील गावस्कर के क्रिकेट कैरियर से जुड़े बहुत से किस्से हैं, लेकिन उनकी जिंदगी से जुड़ा एक ऐसा किस्सा है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। जन्म लेते ही सुनील गावस्कर के साथ अस्पताल में एक ऐसी घटना हुई थी जो उनकी पूरी जिंदगी बदल सकती थी और शायद वह क्रिकेटर भी नहीं बन पाते। क्यों आप चौंक गए? चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल सुनील गावस्कर ने अपनी ऑटोबायोग्राफी Sunny Days में बताया है कि मैं कभी क्रिकेटर नहीं बन पाता और न ही यह किताब लिखी गई होती अगर मेरी जिंदगी में तेज नजरों वाले नारायण मासुरकर नहीं होते। गावस्कर के अनुसार जब मेरा जन्म हुआ तब वो, जिन्हें बाद में मैं नन-काका कहकर बुलाता था, अस्पताल में मुझे देखने आए थे और उन्होंने मेरे कान पर एक बर्थमार्क देखा था। अगले दिन वो फिर अस्पताल आए और उन्होंने जिस बच्चे को गोद में उठाया उस बच्चे के कान पर वो निशान नहीं मिला। उसके बाद पूरे अस्पताल में बच्चों को चेक किया गया, जिसके बाद में उन्हें मछुआरे की पत्नी के पास सोता हुआ मिला। गावस्कर ने बताया, अस्पताल की नर्स ने गलती से मुझे वहां सुला दिया था, शायद बच्चों को नहलाते समय यह बदल गए थे। अगर उस दिन चाचा ने ध्यान नहीं दिया होता तो मैं शायद आज मछुआरा होता। आपको बता दें कि सुनील गावस्कर के क्रिकेटिंग कैरियर को आकार देने में उनके पिता मनोहर गावस्कर के साथ ही मां मीनल का अहम योगदान रहा है। सुनील गावस्कर बचपन में टेनिस गेंदों से खेलते थे और उनकी मां उन्हें गेंदबाजी किया करती थी। गावस्कर ने साल 1971 में वेस्टइंडीज दौरे पर अपना टेस्ट डेब्यू किया था। सुनील गावस्कर ने 3 बार टेस्ट मैचों की दोनों पारियों में शतक जड़ने का कमाल दिखाया था। यह उपलब्धि हासिल करने वाले वह इकलौते भारतीय हैं। 1971 में डेब्यू सीरीज में उन्होंने पोर्ट ऑफ स्पेन में वेस्टइंडीज के खिलाफ 124 और 220 रनों की पारी खेली थी। इसके बाद उन्होंने 1978 में पाकिस्तान के खिलाफ कराची टेस्ट में 111 और 137 रनों की पारी खेली, जिसे फैंस आज भी याद कर। उसी साल वे वेस्टइंडीज के खिलाफ कोलकाता टेस्ट की भी दोनों पारियों में शतक लगाने में कामयाब रहे थे। कोलकाता टेस्ट में गावस्कर ने 107 और 122 रनों की पारी खेली थी। तो दोस्तों, इस लिटिल चैंपियन को हमेशा हम अपने दिलों में याद रखे हैं और सभी भारतीय क्रिकेट प्रशंसक उनसे जुड़कर गर्व का अनुभव करते हैं। तो दोस्तों, आपको स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, साथ ही लाइक और शेयर करें।